हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कढ़ाई पनीर की शानदार रेसिपी। एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना। तो आइए शुरू करते हैं। कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल दिया, चार प्याज बारीक बारीक काट लिए, एक कटोरी में मैंने ये सारे खड़े मसाले डाल लिए। जैसे ही तेल गर्म हुआ, ये खड़े मसाले मैंने सारे डाल दिए। जैसे ही ये थोड़े से एक चटक गए तो मैंने इनमें प्याज डाल दिए। प्याज और साथ में ही मैंने एक जार में चार टमाटर और कुछ काजू का पेस्ट तैयार कर लिया। प्याज के भूनते ही अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च डाल दी। इन सब के भूनने के बाद टमाटर डाल दिए। टमाटर भी अच्छे से जब गल गए तो जो हमने तैयार किया था पेस्ट काजू और टमाटर का, वो डाल दिया। धीमी धीमी आंच पर ही इन सबको अच्छे से पकाएंगे। जब ये अच्छे से पक जाएंगे तो इनमें हम अपने साधारण जो घर में यूज़ करने वाले मसाले हैं वो डाल देंगे। हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल देंगे। तेज़ खाते हो तो तीखा डाल दो, कम खाते हो तो कम डाल दो। जब ये अच्छे से पक जाएं तो पनीर को हम मोटा मोटा टुकड़ों में काट लेंगे। इनको काटने के साथ ही हम चार शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज भी काट लेंगे मोटा मोटा। और एक कटोरी में अलग से हम फ्रेश क्रीम फेंट लेंगे। एक अलग कढ़ाई में घी गरम करेंगे। घी जैसे ही गर्म होता है इसमें जीरा और साबुत लाल मिर्च का तड़का लगाएंगे और जो पनीर हमने मोटा मोटा कट किया था वो डाल देंगे। पनीर को हल्का थोड़ा सा भून लेंगे और बाद में जो हमने शिमला मिर्च वगैरह काटी थी उसको भी डाल देंगे। और थोड़ा सा पनीर पर पहले हम जो साधारण हमारे मसाले हैं थोड़े थोड़े वो डाल देंगे। थोड़ी देर के लिए, दो तीन मिनट के लिए इसको हम मंदी मंदी आंच पर ही पकाएंगे। जैसे ही ये पक जाता है तो हमने जो सारा मिश्रण तैयार किया था पहले उसमें इन सबको मिला देंगे और हमारी जो जो क्रीम है फेंट के तैयार रखी हुई वो भी इस समय इसमें डाल देंगे और गार्निश करेंगे हम धनिया पत्ती से। हमारी स्वादिष्ट सब्जी तैयार है कढ़ाई पनीर की। इसको परांठे के साथ खाओ या रोटी के साथ खाओ, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.